एलो व्यूवर्ज आज मैं आपको प्रेम चंदौरा लिखित निर्मला की कहानी सुनाऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं इस कहानी को निर्मला का विवा हो गया वह सस्राल आ गई थी वकील साब का नाम था मुंसी दोता राम साहले रंगे मोटे ताजे आदमी थे उम्रतों अभी चालिस ते अधिक नहीं थी पर वकालत के गठर बरिस्रम ने सिर के वाल पका दिये थे वयायम करने का उन्हें अपकास नहीं मिलता था यहां तक कि कभी कहीं घुमने भी नहीं जाते थे इसलिए उनकी तोन भी निकल आई थी देगे स्थूल होते हुए भी आए दिन कोई न कोई शिकायत रहती थी मद अगनी और वावसी से तो उनका चिरस्थाई सम्मन था अतियव बहुत फुक फुक कर कदम रखते थे उनके तीन लड़के थे बड़ा मांसा राम सोलाई वर्सका मजला जिया राम वारै और सिया राम साथ वर्सका तीनों अंग्रेजी पढ़ते थे घर में वकिल साब की विद्वा वहिन के सिवा और कोई औरत नहीं थी वही घर की मालकिन थी उनका नाम था रुकमणी और अवस्था थी पचास वर्स से उपर ससराल में कोई ना था स्थाई रीदी से यहीं रहती थी दोता राम दमपत्ती विग्यान में कुशल थी निर्मला के पिरसन रखने के लिए उनमें जो सवह कमी थी उसी वह उपहारों से पूरा करना चाहते थे यदभी वह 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 थी मितवई पुरुष थे कभी शेर तमासे देखने ना गए थे पर अब चुट्टियों में निर्मला कोश्ट नेमा सरकस, ठीएटर दिखाने ले जाते थे अपने बहुमूल समय का थोड़ा सा हैस्ता उसके साथ बैठकर ग्रामो फोन वजाने में वितित किया करते थे लेकिन निर्मला को ना जाने क्यों तोड़ाराम के पास बैठने और हसने बोलने में संकोच होता था इसका कदाचित यह कारण था कि अब तक ऐसा ही एक आदमी उसका पिता था जिसके सामने वैसर जुका कर देचुरा कर निकलती थी अब उसकी अवस्था का एक आदमी उसका पती था मैं उसे प्रेम की वस्तु नहीं सम्मान की वस्तु समझती थी उससे भागती फिरती उनको देखते ही उसकी पिरफूलता वलायन कर जाती थी वकील साब को नमत्ती विग्याने सिखाया था कि यवती के सामने खुब प्रेम के वात नहीं करनी चाहिए दिल निकाल कर रख देना चाहिए यही उसके पाने का मुख मंत्र है इसलिए वकील साब अपने प्रेम प्रेशन में कोई कसर नहीं रखते थे लेकिन निर्मला को इन वातों से घरणा होती थी वही वाते जिने किसी यह वकी मुझे सुनकर उसका हिरदय प्रेम से अनवत हो जाता था वकील साब के मुझे निकल कर उसके हिरदय पर सर के समान अगात करती थी उनमें रसना था उलास ना था उनमाद ना था हिरदय ना था केवल वनावट थी धोका था और शुष्क नीरस सब्द भंडार उसे इत्रोर तेल बुराना लगता था शेरतमा से बुरेना लगते थे वनाव सिंगार भी बुराना लगता था बुरा लगता था तो केवल दोता राम के पास वैटना वहे उन्हें पसंद ना करती थी गली प्रभाद समीर से ही इस पर से खिलती है दोनों में समान प्रेणा है न पहला मैना गुजरते ही तोता राम ने नर्मला को अपना कचाँजी बना लिया था। कचहरी से आकर दिन भर की कमाई उसे दे देते थे। उनका ख्याल था कि नर्मला इन रुपए को देखकर फूली ना समाएगी। नर्मला वड़ी सौंक से इस पद का काम अंजाम देगी। एक एक पैसे का हिसाब लिखती। अगर कभी रुपए कम मिलते तो पूछती आज काम क्यों है। ग्रष्टी के समद्वें उनसे खूब बातें करती। इन्ही बातों के लायक वह हुने समझती थी। जियो ही कोई प्रेम की बात उनके मुझे निकल जाती। उनका मुख मलन ह हो जाता था। निर्मला जब वस्त रादी पहन कर अलंकृत होकर आईने के सामने खड़ी होती और उसमें अपने स्वांदर की सुष्वापूर आफा देखती तो उसका हिर्दय एक श्रत्रष्ण कामना से तड़ परता था। उस वक्त उसके हिर्दय में एक जौला सी उठत मन में आता है इस घर में आँग लगा दो अपनी माता पर प्रोध आता पर सबसे अधिक प्रोध विचारी निरप्राद दोता राम पर आता था। वस्त विस वाद पर जला करती है वाका सवार लट्टू टट्टू पर सवार होना कब बंद करेगा चाहे उसे पैदली क्यों चलना पड़े निर्वला के दशा उस ही वाके सवार किसी थी वह उस सवार पर होकर उड़ना चाहती थी उस उल्लास में विद्धित गती का अनंद उठाना चाहती थी टट्टू के हिने नाने और कनोटियों घड़ी करने से क्या आशा होती समभव था कि बच्चों के साथ ह असने खेलने में वह अपनी दशा को थोड़ी दिर के लिए भूल जाती कुछ मन हरा हो जाता लेकिन रुकमणी देवी लड़कों को उसके पास बटकने में न देती थी वानो वह कोई कशाच नहीं हो जो नहीं निकल जाएगी रुकमणी देवी का सवाव सारे संसार से नरा बाज हो जाए अगर नरमला अपने कमरे में बैठी रहती तो कहती कि न जाने कहां कि मनूस है अगर भै कोठे पर चड़ दाती है अमहरियों उसे बातें करती तो चाहती बीटने लगती कि लाज नहीं है ना शरम है निगोडी ने खया भून खाही अब क्या कुछ दिनों में बाजार में नाचेगी जब से वकील साब ने नर्मला के हाथ में रुपए पैसे देने शुरू किये रुकमणी उसकी हलोशना करने पर आरोड हो गई उन्हें मालूम होता था कि अब प्रिल्य होने में बहुत कसर नहीं रह गई है लड़कों को बार बार पैसे की जरूरत पड़ती जब तक खुद सौमी थी उन्हें बहला दिया करती थी अब सीधे नर्मला के पास भीज़ती थी नर्मला को लड़कों के चटोरा पन अच्छाना लगता था कभी-कभी पैसे देने से इंकार कर देती थी लुकमणी को अपने वांगवार सर करने का अफसर मिल जाता इसी तरह किता नर्मला को प्रति दिन दिया कर दी थी एक दिन उसने अपने पती से कहा कि जरा आप जीजी को समझा देजे क्यों मेरे पीछे पड़ी रहती है तो तराम ने तेज होकर कहा तो मैं कुछ कहा है उनोंने रोजी कहती है बात मुह से निकालना मुश्किल है अगर उन्हें इस बात की जलन हो गई है कि यह मालकेन क्यों बनी हुँ है तो आप उन्हें को रुपए पैसे दीजिये यह नहीं चाहिए यही मालकेन बनी रहे मैं तो केवल इतनी चाहती हूँ कि कोई मुझे ताने ना दिया करें दोताराम ने रुकमणी को समझाया पर वह नहीं समझती थी उस दिन अपने प्रगाण परणाय का सबल परणवाण देने के बाद मुझे तोताराम को आशा हुई थी कि निर्मला के मर मिस्थल पर मेरा सिक्का जम जाएगा लेकिन उनकी है आशा लेश मात्र भी पूरी नहीं हूँ विल्कि पहले तो वह कभी-कभी उनसे हस बोल लिया करती थी अब बच्चों के ही लान-पालन में व्यस्त रहने लगी जब घर आते बच्चों को उसके पास बैठे पाते कभी देखते कि उन्हें ला रही है कभी कपड़े पहना रही है कभी खेल खेला रही है कभी कहानी कह रही है निर्मला का दृश्र धरदय पिर्णे की और से निराश हो कर इस अबलंब ही को गनीमत समझने लगा बच्चों के साथ हसने बोलने में उसकी मात्र कलपना त्रिप्त होती थी पती के साथ हसने बोलने में उसे जो शंकोच जो अरुची तदा जो अनिक्षा होती थी यहां तक कि वह गर भाग जाना चाहती थी उसके बदले बच्चों की सच्चे सरल इसने से मन परसन हो जाता था पहले मंसाराम उसके पास आते हुए कुछ जगता था लेकिन मांसे विकास में पांच साल चोटा होकी और फुटवाल ही उसका संसार उसके कलपनाओं का मुक्त चेतर उसके कलपनाओं का हरा भरा वाग था एक हैरे बदन का चरहरा संदर हसमक लजजशील बारक था जिसका घर से केवल मोजन का नाता था बाकि सारे दिन ना जाने कहां गूमा करता था नर्मला उसके मूँ से खेल के बाते संसन कर थोड़ी देर के लिए अपनी चिंटाओं को भूल जाती थी और चाहती थी कि एक बार फिर वही दिन आ जाते जब वह गुडिया खेलती और उसके व्यार रचाय करती थी और जिसे अभी थोड़े आ बहुती दिन गुजरे थे और इधर दोता राम नर्मला को खुश करने के लिए प्रति दिन अलग-अलग तरकीवे नगाया करती थी कि वे किस तरह उसे खुश कर पाएंगे सबस्क पाएंगे